नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अनिल नागर है और विनाईएस के इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है करेंट अफेर्स की इस सीरीज में आज हम 2023 और 2024 में जितनी भी महिला हैं चर्चा में रही है उनके बारे में जानेंगे और उनके जो भी योगदान है जिस फिल्ड में वो है उस फिल्ड से सम्बंदित जो भी इस्टेटिक प्रस्न बन सकते उन प्रस्न पर भी हम चर्चा करेंगे और इसका जो यह वीडियो है इसका PDF आपको टेलेग्राम पर विनाइस टेलेग्राम पर जो चैनल है उस पर आपको मिल जाएगा और यहीं पर चैनल के कमेंट बोक्स में भी आपको PDF उपलब्द करा दिया जाएगा सो हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला प्रस्ण जैसे हुएज बिकम दा फर्स्ट वुमेन चैर्मेन एंड सीओ और और रेलवे बोर्ट रेलवे बोर्ट की पहली महिला अद्यक्ष महिला अद्यक्ष और CEO कौन बनी सो हमारे प्रस्ण हैं जैसे जया वर्मा सिन्ना, डॉक्टर सोनाली घोस, अनुपरिया पटेल, अपूर्वा स्रिवास्तो हमारा सही उत्तर है, ओप्शन A, जया वर्मा सिन्ना, इनको रेलवे बोर्ड की पहली चेर्मेन और CEO, CEO न्यूक्त किया गया है अब हम रेलवे बोर्ड के बारे में जानते हैं, आपको पता होगा, या आप मैं बताता हूँ इंडियन रेलवेस की स्तापना 1853 में हुई थी, जब पहली ट्रेन, बोंबे, जो मुंबई था उस वक्त, बोंबे टू, थाने के लिए रवाना हुई थी और वर्तवान समय में, जो रेलवे मिनिस्टर है, वो अस्वीनी वेशना भे यह हमारा प्रस्ण था, अगला प्रस्ण भारतिय प्रतिश्पर्दा आयोग CCI की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है तो इसका सई आंसर है, रवनित कोर, रवनित कोर जी को Competition Commission of India की पहली महिला चेर परसन नुक्त किया गया है तो Competition Commission of India के बारे में जानते हैं Competition Commission of India की स्टापना 2003 में हुई थी यह एक statutory body है, जो की Competition Commission of India एक 2002 के थेत इसका गटन किया गया था है Basically, Competition Commission Competition Commission का काम है कि जो भी मार्केट में quality of product है उनकी गुनवत्ता को सुनिचित करना और मार्केट में एक healthy competition को प्रमोट करना जिससे की quality of product की quality of product अच्चा हो और productivity भी बड़े और एक healthy competition रहेगा जो छोटे businessmen होते हैं उनके भी हीतों की रक्चा की जा सकती है साथ ही साथ customers को भी अच्चे product की उपलबदा करवाई जा सकती है competition commission का यह main काम होता है हमारा अगला प्रस्ट who has become the new chief economist of organization for economic cooperation and development OECD आर्तिक सहयोग और विकास संगटन OECD के नया मुख्य अर्थसास्त्री कोन बने है सो इसका सयुत्तर Claire Lombardely इनको chief economist बनाया गया है organization for economic cooperation and development तो OECD के बारे में जानते हैं OECD एक intergovernmental organization है इसकी इस्तापना 1961 में हुई थी इसका headquarter जेनेवा सुच्जर लेंड में है आईए आगे बढ़ते हैं हमारा अगला प्रस्ट who has become the first Indian woman to be honored with Suriname's highest honor Grand Order of the Chain of the Yellow Star in 2023 2023 में Suriname के सर्वच सम्मान Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित होने वाली पहली भारती मैला कौन बन गई है तो इसका सही answer है द्रोपती मुर्मू जो की भारत की वर्तमान समय में राष्टपती है मामाहिम राष्टपती जी द्रोपती मुर्मू को सुरिणाम का ये highest honor दिया गया है ये highest honor वहाँ के प्राइमनिस्टा है चंद्रिका प्रकास चंद्रिका प्रसाध संतोकी के द्वारा दिया गया है और इस honor को देने का मतलब है कि दोनों देशों के बीच जो bilateral relation है वो और भी मजबूत हो हमारा अगला प्राष्ण पाकिस्तान में भारती उच्चायोग की कमाल समालने के लिए पाकिस्तान उच्चायोग जो भारत का है वहाँ पर पोचाया गया है सो गीतिका सिवास्ताव इसका सही answer है इसी के साथ एक extra question मैं आपको बताता हूँ कि जैसे इंडिया ने पाकिस्तान में एक high commission में महीला की पहली बार न्यूक्ति की है ठीक उसी परकार ब्रिटेन ने भी भारत में एक पहली महीला उच्चायोग की न्यूक्ति यहाँ इंडिया में की है जिनका नाम लिंडी केमरू ने यह ब्रिटेन की पहली महीला बारत में उच्चायोग के रूप में न्यूक्ति की गई है हमारा अगला प्रश्ण मिस दिवा यूनिवर्स 2023 का किताब किसने जीता इसका सई आंसर है स्वता सार्दा ओप्शन सी इनको मिस दिवा यूनिवर्स 2023 का किताब दिया गया है अगला प्रश्ण बारती ओलमपिक संग आई ओए की पहली महीला अध्यक्च कोन बनी है तो इसका सई आंसर है ओप्शन बी पीटी उसा जो की एक एतलीट है इनको इंडियान ओलमपिक असोशेशन की पहली महीला अध्यक्च न्यूक्त किया गया है इंडियन ओलम्पिक असोशेशन की स्टापना 1927 में हुई थी और इनको हेट करने जो हेट करेंगी अब इनके अध्यक्ष होंगी PT उसा होंगी PT उसा जो एक अतलेट थी इनको पायोली एक्सप्रेस की उपादी भी दी गई है साथ ही इनको उडन परी भी का जाता है हमारा अगला प्रशना Who has won the title of Miss Universe 2023 Miss Universe 2023 का खिताब किसने जीता इसका सए आंसर है 26 पेला कोईस जो की निगार गवा की है इनको 2023 का Miss Universe अवर्ड मिला है और भारत की जो हरना सिंदु है इनको 2021 में Miss Universe का अवर्ड मिल चुका है तो हमारा अगला प्रश्न Who has become the first woman pilot of India to fly Sukhoi fighter aircraft 30MKI Sukhoi लड़ा को विमान 30MKI उड़ाने वाली भारत की पहली महिला pilot कौन बन गई है तो इसका सही आंसर है Option C आउनी चतुरवेदी जो मद्द्रदेश से ब्लोंग करती है यह पहली महिला बनी है जिन्होंने Sukhoi fighter aircraft को उड़ाया है इसके साथ ही राफेल को उड़ाने वाली जो राफेल fighter aircraft है उसको उड़ाने वाली पहली महिला सिवांगी चोहान है और इसी के साथ एक और सिवा चोहान इंडियान आर्मी से है यह पहली महिला है जो कि सिया चीन में as a officer इनको वहां की command दी गई थी सो तीन प्रस्ण है आर्मी से मिलिटरी से संबन दी चो मैंने आपको बताया अवनी चतुरवेदी सिवांगी चोहान या सिवा चोहान सिवांगी सिंग है और सिवा चोहान है हमारा अगला प्रस्ण है हूँ विल बिकम दा वर्ल्ट फर्स्ट फीमेल एस्टोनेट तो गो अराउंड दा मून चंद्रमा के चारो और चक्कर लगाने वाली दुनिया की पहली महिला अंत्रिक चयात्री कोन बनेगी तो इसका सही आंसर है साउथ लेंडिंग भारत के चंद्रयान मिशन ने चंद्रयान थ्री मिशन ने की ती ये 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के साउथ पोल पर इसने लेंड किया था और इसी दिन इंडियन स्पेस डे भी मनाने की गोशना की गई है अगर इसी के साथ जो चंद्रयान थ्री मिशन था वह एलवी एम थ्री इस लॉंच वेहकल से इसको चंद्रयान थ्री को ले जाया गया था और एलवी एम थ्री एम फोर को फेट बोई के नाम से भी जाना जाता है बाहूबली या फेट बोई और जिस पॉइंट पर चंद्रयान थ्री ने लेंडिंग की थी उस पॉइंट को सीव सकती नाम दिया गया है और इसको हाली में International Astronomical Union ने भी रिकंगाइस किया है तो मुन पर लेंडिंग करने वाला भारत पहला देश है जो उसके साउद पॉल पर लेंड किया है और हाली में जो मून पर लेंड करने वाला बारत चोता देश था और पांचवा देश अभी फिलाल जापान बना है बट साउथ पोल पर लेंड करने वाला इंडिया पहला देश था हमारा अगला प्रशन Who has won the Best Actress Award at the 69th National Film Awards 69 में, 79 में राष्टिय फिल्म पुरुषकार में सर्वष्ट अभिनेत्री का पुरुषकार किष्णे जीता तो इसके आंसर से आलिया भट और कृति सेनन बोट A and B दोनों को राष्टिय फिल्म पुरुषकार में सर्वष्ट अभिनेत्री का पुरुषकार दिया गया है आलिया भट को गंगुबाई काटिय वाड के लिए दिया गया है और कृति सेनन को फिल्म मीमी के लिए दिया गया है और जो 17th National Film Awards से इसकी गोशना भी की जानी है अप्रेल में और जो Awards दिया जाएंगे वो मही में दिया जाएंगे तो 70 वार National Film Fair जो Film Awards वो मही में दिया जाएंगे 2024 में अगला प्राशना Who has become the first woman officer of the Indian Air Force to receive Galantry Award वीर्था पुरुषकार प्राप्त करने वाली भारती बायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बन गया है इसका सही आंसर है Option A, DP का मिस्रा इनको Galantry Award इंडिया गया है और यह Award इनको इसलिए दिया गया है जब मद्धिप्रदेश में बाड की situation थी तो वहाँ पे रहत कारे करने के लिए इन्होंने एक विसेश योगदान दिया था उसी को recognize करने के लिए इनको Galantry Award दिया गया है हमारा अगला प्राशना Who has become the first youngest woman of India to address the United Nation? Three times सन्युक्त राष्ट को तीन बार समोधित करने वाली भारत की पहली सबसे कम उम्र की महिला कौन बन गई है? So इसका answer है DP का देशवाल DP का देशवाल जी ने United Nation में भारत को तीन बार रिप्रेजेंटेटिव की रिप्रेजेंट किया है जो की सबसे कम उम्र की महिला है हमारा अगला प्राष्ट Who has been honored with Wild Life Conservation Award 2023? वन्यजीव संरक्चन प्रुसकार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका सई answer है आलिया मीर ये एक environmentalist है जो की जम्मु कस्मीर की है इनको Wild Life Conservation प्रुसकार 2023 से सम्मानित किया गया है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 3 मार्च को World Wildlife Day Celebrate किया जाता है जो की वन्यजीव के बारे में जागरुकता बढ़ाने के लिए इसको celebrate किया जाता है हमारा अगला प्राष्ट Who has become the first woman science chief of NASA NASA की पहली महिला विज्ञान प्रमुक कोन बनी है तो इसका सही आंसर है Option C, Nicola Fawkes इनको NASA की पहली महिला विज्ञान प्रमुक बनाया गया है NASA का, तो NASA के बारे में जानते है NASA का फुल पॉम National Aeronautics Space Administration यह NASA का फुल पॉम है NASA की स्तापना 1958 में की गई थी NASA का हेड़कॉर्टर Washington DC में है अभी हाली में जैसे मैं आपको बताता हूँ कि ISRO इंडिया की एक Space Agency है Indian Space Research Organization ठीक उसी पिरकार USA की Space Agency NASA है NASA और ISRO ने दोनों साथ मिलकर एक प्रजेक्ट लॉंच किया है जैसे निसार नाम दिया गया है निसार जिसका फुलपो में NASA ISRO Synthetic Aperture Radar ये एक प्रजेक्ट है जो दोनों के सयुक्त प्रियासों से लॉंच किया जाएगा हमारा अगला प्रशन Who has been honored with सरस्वती सम्मान 2023 सरस्वती सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया है इसका सही आंसर है प्रभा वर्मा इनको सरस्वती सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है और 2022 में सीव संकरी इनको सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया था हमारा अगला प्रशन Who has become the first woman to become an empire in ICC men's T20 International Cricket ICC Proust T20 Cricket में empire बनने वाली पहली महिला कोन बनी है इसका सही आंसर है किम कोटन जो कि न्यूजिलेंड से है इनको ICC Proust T20 Cricket में empire बनने वाली पहली महिला का दर्जा प्राप्त है अब मैं आपको बताना चाता हूँ कि जैसे ICC के बारे बताता हूँ International Cricket Council इसके स्तापना 1909 में हुई थी इसका headquarter UA में है और ICC T20 World Cup जो 2024 का होने वाला है वो USA और Western East दोनों मिलकर इसको organize करा रहे हैं इसमें total 20 टीम पार्टिसिपेट करेंगी तो ये T20 World Cup के बारे में मैंने आपको बताया है 2024 में होने वाला अगला प्राशन Who has become the first Indian woman officer to command fighter unit in the Indian Air Force इंडियन Air Force में भारती वायुसेना में लड़ा को इकाई की कमान समालने वाली पहली भारती महिला अधिकारी कौन बन गई है तो इसका आंसर है सालीजा धामी सालीजा धामी पहली महिला अधिकारी बन गई है इंडियन Air Force की जिन्होंने लड़ाको इकाई की कमान समाली है हमारा अगला प्राशन Who has become the first woman skydiver of the Indian Army दोस्तों इसका सही आंसर है Lance Knight Manju आप सभी जानते कि MPPSC 2023 के SSC में State Service Examination Prelims में इस प्राशन को पूचा जा चुका है Lance Knight Manju जी के बारे में जो की first woman skydiver थी हमारा अगला प्राशन Who has become the first woman president of Table Tennis Federation of India Table Tennis Federation of India की पहली महिला अध्यक्ष कोन बनी इसका सही आंसर है Megna Helaavat इनको Table Tennis Federation of India की पहली महिला अध्यक्ष के रुप में न्यूक्ति किया गया है Table Tennis Federation of India की स्तापना इसको 1926 में की गई थी और इसका headquarter New Delhi में है हमारा अगला प्राशन Who has become the first Indian woman officer to be posted overseas project of the Border Roads Organization जो विदेश में तेनात होने वाली पहली भारती महिला अधिकारी बन गई है भी आरो परियोजना की तो मैं आपको बताना चाता हूँ कि Border Road Organization के द्वारा विदेशों में भी प्रोजेक्ट को complete किया जाता है तो उन प्रोजेक्ट के एक जो head बनी है पहली भारती महिला अधिकारी बनी है उनका नाम है Captain सुर्भी जखमोला इनको जो Border Road Organization के द्वारा भूटान में एक प्रोजेक्ट complete किया जा रहा है उस प्रोजेक्ट के अधिकारी के रूप में न्युक्ति दी गई है मैं आपको बताना जाता हूँ जैसे Border Road Organization BRO की इस्तापना 1960 में की गई थी BRO का जूरिस्डिक्शन बेसिकली जैसे इंडिया के जो दूर दराज के छेतर होते और अफगनिस्तान, भूटान, म्यानमार, बांगलादेस इन देशों में भी जो प्रोजेक्ट complete करने का काम BRO के द्वारा किया जाता है और BRO का जो काम जैसे Road बनाना जो Border Area है इंडिया का जैसे की चाइना से सटे हुए इलाके पाकिस्तान, बांगलादेस, म्यानमार तो उन एरिया में Road का construction करना, tunnels बनाना जो All Weather Connectivity प्रवाइट कर सके आर्मी को उसी के लिए Border Road Organization कारी करता है और उसी के तेट जो एक प्रोजेक्ट भूटान में BRO के द्वारा चलाया जा रहा है उसमें केप्टेन सुर्भी जक्मोला को न्यूक्ति किया गया है हमारा अगला प्रशन Which Indian has been conferred with the France highest civilian award किस भारतियों को फ्रांस के सरवच नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है तो इसका सही आंसर है कीरा नादर इनको फ्रांस का सरवच नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो फ्रांस का Leeson of Merit Award है Leeson of Merit Award ये प्ये मोदी को भी दिया जा चुका है अब चुकि फ्रांस की बात चल रही है तो फ्रांस है European country है इसकी राजदानी Paris है और यहीं पे FATF UNESCO Reporters Without Borders जो की Press Freedom Index रिपोर्ट जारी करती है Reporters Without Borders ये तीनों के हेड़कोर्टर पेरिस फ्रांस में ही है हमारा अगला प्राश्ण Who has become the new managing director and CEO of the Invest India Invest India की new MD and CEO को किसे नियूक्त किया गया है तो इसका सही आंसर है निवरत्ती रोय इनको MD and CEO Invest India का बनाया गया है Invest India की स्थापना बेसिकली 2009 में हुई थी हमारा अगला प्राश्ण भारत की और नागलेंड की राजदानी कोहिमा है नागलेंड में नागा हील से जो की नागलेंड म्यानमार से बोर्डर शेयर करता है हमारा अगला प्राश्ण वू इस बीकम दा फर्स्ट इंडियन ग्लोबल ब्रांड अम्बेस्टर ओफ दा लग्शरी लग्शरी फेशन ब्रांड गुच्ची पहले भारती जो वेस्विक लगजरी फेशन ब्रांड गुच्ची की ब्रेंड अम्बेश्टर बन गया है तो इसका सही आंसर है आल्यवर्ट इनको गुच्ची जो कि एक लगजरी फेशन ब्रांड ए उसके ब्रांड अम्बेश्टर निूक्ति किया गया है अगला प्राशन, who has become the first woman Prime Minister of Italy, इटली की पहली महिला प्रदानमंत्री कोन बनी है, आप सभी जानते हैं, G20 के टाइम पे भी जो इटली के प्राइमिनिस्टर थी, उनके बारे में काफी चर्चा रही थी देश में, तो इटली की जो प्राइमिनिस्टर है, जो पहली महिला प् के बारे में पूचा था, हमारा अगला प्राशन, who has won the title of Miss Earth India 2023, Miss Earth India 2023 का किताब किस ने जीता, इसका सई आंसर है, option B, Priyan Sen, इनको Miss Earth India 2023 का टाइटल दिया गया है, अगला प्राशन, who has become the new chief and vice chairman of Meta India, Meta India की नहीं प्रमुख के और उपाद्यक्ष कोन बने हैं, इंडिया में, इंडिया में, Meta India के नहीं प्रमुख और उपाद्यक्ष बने संधिया देउनातन, इनको Meta India की पहली महिला के रूप में new chief and vice chairman nuke किया गया है, अब Meta India के बारे में जानता है, Meta आप सभी को पता होगा, Facebook का ही पुराना नाम है, और Facebook 2004 से शुरू हुआ है, एक social media platform में, जिसका headquarter California में है, USA, और इसके founder Mark Zuckerberg है, हमारा अगला प्रेस्ट ना, who is become the first woman cricketer to win the ICC player of the month award consecutively, ICC player of the month, पुरुष का लगतार जीतने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई है, तो उसका सही answer है, एसले गाड़नर जो की Australia की है, ये पहली महिला बनी है, जिनको ICC player of the month consecutively लगतार अगला प्रस्थन, who is won the best actress award at the दादा साफ फाल के international film festival awards 2023, दादा साफ फाल के 2023 का award basically किसको मिला है, तो ये आलिया भट को दिया गया है, दादा साफ फाल के award, और आप सभी जानते, father of Indian cinema, दादा साफ फाल के को जाना जाता है, who will be honored with the second Lata Dina Nat Mangeskar award 2023, किसे दूतिये लता दिनानात मंगेशकर पुरुषकार 2023 से सम्मानित किया गया है, तो ये दूसरा इसमें पूचा गया है, तो इसका अंसर है आशा भोषले, इनको 2023 में दूसरा Lata Dina Nat Mangeskar पुरुषकार दिया गया है, 2022 का पहला था, वो प्राइमिस्टर नरेंद मोदी को दिया गया है, प्राइमिस्टर मोदी जी को दिया गया है, और हाली में 2023 का दूसरे नमबर का था, जो कि आशा भोषले को दिया गया था, 2024 का अमिताब बच्चन को दिया गया है, अमिताब बच्चन जी को दिया गया है, ये पुरुषकार Lata Mangeskar जी की फेमिली के द्वारा दिया जाता है, उनकी इस मृत्य में, जिनकी मृत्यूद 2022 में ही हुई थी, Lata Mangeskar जी को भारत की स्वर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है, और जो ये पुरुषकार है, ये पुरुषकार समाज, देश के विशे में जो वेक्ति, विशेश योगदान देते हैं, उनको ये पुरुषकार से नवाज आ जाता है, हमारा अगला प्रस्ण, Who has become the new head of new development bank, new development bank के नय प्रमुक कोन बने हैं, तो new development bank के नय प्रमुक दिल्मा रूसेब बने हैं, जो की एक महिला है, ये ब्राजिल की है, और new development bank की स्टापना, 2014 में की गई थी, और इसका headquarter संगाई में है, संगाई में headquarter है, जिसके बाद में ये इसकी स्टापना, basically BRICS countries के द्वारा की गई थी, आप सभी जानते हो BRICS एक गुरूप है, पांच देशों का, ब्राजिल, रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफरिका, जिसकी इस्तापना 2009 में की गई थी, और इसका headquarter संगाई में चाइना में है, इसी ने ही new development bank के इस्तापना की थी, अगला प्रस्णू, who has become the first woman chief secretary of Telangana, Telangana राज जी की पहली महिला मुक्य सचीव कोन बनी है, तो इसका आंसर है, option C, सांती कुमारी, इनको Telangana राज जी की पहली महिला मुक्य सचीव बनाया गया है, और मद्धिप्रदेश में भी जो अभी वर्तबान समय में chief secretary है, मुक्य सचीव है, वो वीरा राना है, और पहली महिला निर्मला बुच जी थी, अप तिलंगाना राज जी के बारे में जानते हैं, तिलंगाना एक जो महराष्ट से, जिसकी border share करता है तिलंगाना, तिलंगाना दोजारतेरह में, आन्तपर थे से अलग वकर एक अलग राज जी बनाता, और तिलंगाना की राजदानी हैधराबाद है, हैदराबाद में चार मिनार जैसी इस्टोरिकल बिल्डिंग्स है और जिसके बाद में हैदराबाद की इस्तारना कुली कुतुब सार ने की थी सो ये एक्स्टा जानकारी थी अगला प्रस्ण Who has become the first woman Secretary General of World Meteorological Organization WMO मोसम विज्ञान संगटन की पहली मैला महासचीव कोन बनी है तो इसका सई आंसर है Celeste Saulo ये World Meteorological Organization की पहली मैला Secretary बनी है अब हम जानते हैं World Meteorological Organization के बारे में WMO इसकी इस्तापना 1950 में की गई थी और इसका हेड़कॉर्टर जेनेवा स्विट्जरलेंड में है Basically WMO यानी की World Meteorological Organization Atmospheric Phenomena जो भी होती है उसके बारे में information disseminate करता है लोगों को aware करता है और जो भी atmosphere में घटना है घट रही है उनके बारे में anticipate करता है उनके कारणों को भी लोगों के सामने या public domain में रखने का कारी करता है हमारा अगला प्रस्ण Who has become the first woman director General of United Nation Migration Agency UNMA सन्यूक्त राष्ट प्रवासन एजिंसी की पहली महिला महानिदेशक कोन बनी है तो इसका सही आंसर है Amy Pope इनको United Nation Migration Agency की पहली महिला डाइरेक्टर के रूप में न्यूक्त किया गया है मैं आपको बताता हूं International Organization IOM यानि की International Organization for Migration इसको 1951 में constitute किया गया था बैसिकली ये माइग्रेशन के बारे में डेटा को available कर वाते हैं और माइग्रेशन के बारे में जो भी कारण है और जिन कारण से या माइग्रेशन के जो भी पोलिटिकल, सोचल या क्लाइमेटिक फेक्टर है उनके बारे में भी लोगों को विस्तार से रिपोर्ट के जरी बताने का कारी करता है International Organization for Migration अगला प्राशन Who has become the first woman chief of US Navy US Navy की पहली महिला प्रमुक कौन बनी है तो इसका सही आंसर है Lisa Frenchetti इनको US Navy की पहली महिला प्रमुक न्यूक थी किया गया है अगला प्राशन Who has become the new CEO of social media platform Twitter ट्विटर की जो एक social media platform है इसकी नई CEO किसे न्यूक थी किया गया है तो इसका आंसर है Linda Yacarino को ट्विटर का नए CEO के रूप में न्यूक थी किया गया है ट्विटर जो की अब X के रूप में जाना जाता है इसको Elon Musk ने खरीद लिया है अब Elon Musk इसके हेड है ट्विटर के इसका अगला प्राशन Who has become the new CEO of Vodafone Group Vodafone Group की नई CEO किसे न्यूक थी किया गया है तो इसका आंसर है Margarita Dela Vela Option A इनको Vodafone की नई CEO न्यूक्त किया गया है Vodafone Group एक England की कंपनी है और ये टेले कम्मुनिक्सेशन टेले कम्मुनिकेशन या दूर संचार से संबंदित कारी भी करती है जैसे आप सभी जानते होंगे Vodafone की चिप आती थी पर तो इंडिया में या कहें वodafone आइडिया इंडिया फू एस बोन दा लिप जिग पुरुषकार पुष्टक पुरुषकार किसने इन दोजार तेविस में लिप जिग पुष्टक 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 किसने जीता है तो इसका सही आंसर है मारिया इश्टे पानाओ मारिया इश्टे पानाओ को लिप जिग पुरुष्टक पुरुषकार से नवाजा गया है हमारा अगला प्रस्ण वू एस वोन दा टाइटल ओफ फेमिना मिस इंडिया दोजार तेविस का किताब किसने जीता तो इसका सही अंसर है क्योंकि कोटा राजिस्तान से है इनको फेमिना मिस इंडिया का अवोर्ड दिया गया है अगला प्रस्ण वू एस बीकम दा फर्स्ट वुमेंड डाइरेक्टर ओफ इंडियन इंस्टिटूट ओफ टेकनोलोजी मद्राज जंजिवार केमपस इंडियन इंस्टिटूट ओफ टेकनोलोजी मद्राज जंजिवार परिसर की पहली महिला निदेशक कोन बन गई है तो इसका सही अंसर है उप्शन ए प्रिती अगलायम इनको आईटी मद्राज जंजिवार केमपस की पहली महिला निदेशक निउक्त किया गया है आप सभी जानते होंगे इंडियन इंस्टिटूट ओटेकनोलोजी एक प्रोमिनेंस इंस्टिटूट है भारत का जो की इंजिनिरिंग बीटेक से संबंदित सिक्चा परदान करता है परन्तु ये आईटी अब वल्ड ओवर ये ग्लोबल लेवल पर भी विस्तार कर रहे है हाली में जैसे UAE में एक केंपस को लगाया है टीक उसी प्रकास जन्जिबार में भी एक केंपस है आईटी का वहां की पहली महिला नीदेशक प्रिती अगलायाम को निउक्ति किया गया है अगला प्रस्ण फर्स्ट वुमेन लोको पाइलेट इन एशिया टू ओपरेट वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलने वाली चलाने वाली एशिया की पहली महिला लोको पाइलेट कोन बनी है तो वो पहली महिला लोको पाइलेट कोन है उनका नाम है सुरे का यादव यह वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन को संचालित करने वाली पहली लोको पाइलेट बन गई है जिन एशिया में प्रता है अगला प्रस्ण Who has been appointed as the first woman permanent representative of India to the United Nations United Nations में या सन्यूक्त राष्ट में भारत की पहली इस्ताई महिला प्रतिनीदी के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो सही आंसर है रूचीरा कमबोच इनको United Nations यानि सन्यूक्त राष्ट में पहली इस्ताई महिला प्रतिनीदी के रूप में न्यूक्त किया गया है तो United Nations के बारे में जानते है United Nation जो की 24 अक्टूबर 1945 में इसको constitute किया गया था और 24 अक्टूबर को भी United Nation का charter sign हुआ था इसलिए United Nation Day भी इस दिन celebrate किया जाता है United Nation में total 193 countries है भारत भी एक member है founding member भी था भारत, इंडिया और United Nation की बहुत सारी specialized agency है जैसे की World Meteorological Organization, अपना WHO, World Health Organization, जिसके पाद में Food and Agriculture Organization, यह सब organization United Nation की एक agency होती है जो की World Over कारी करती है, अमारा अगला प्रस्टन, Who has become the new woman director general of ससस्त्र सीमा बल, यानि की SSB ससस्त्र सीमा बल की नहीं महिला महानिदेसक कौन बनी, तो इसका सही answer है, option B, रस्मी का सुकला, इनको SSB यानि ससस्त्र सीमा बल की महिला महानिदेसक न्यूक्त किया गया है SSB एक पैराबिनेटरी फोर्स है, जिसकी स्तापना 1963 में हुई थी, और हेट क्वार्टर न्यू देली में है अगला प्रस्टन, Who has become the first Asian woman to win the Best Actress Award at the Oscar Award 2023 Oscar पुरुषकार 2023 में, सर्वस्रेश्ट अभिनेतरी का पुरुषकार जितने वाली पहली ACI महिला कौन बन गई है तो इसका सही answer है, मिसेल यह हो, जो कि होंग कॉंग से है, यह पहली महिला अभिनेतरी बनी है जो कि Oscar पुरुषकार जीता है, वो भी सर्वस्रेश्ट अभिनेतरी वाली केटेगरी में तो हमारा अगला प्रस्टन, Who has become the first woman to be the President of European Investment Bank European Investment Bank की पहली महिला, पहली अध्यक्च बनने वाली महिला कौन है तो इसका अंसर है, Ursila Walderland, यह European Investment Bank की पहली महिला प्रस्टन बनी है अगला प्रस्टन, Who was appointed as the ambassador of ICC Women's T20 World Cup Qualifier तो हाली में ICC महिला T20 World Cup Qualifier के राजदूत के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है इसका अंसर है, सानिया मीराक, जो कि पाकिस्तान से है इनको ICC महिला T20 World Cup Qualifier के राजदूत के रूप में न्यूक्त किया गया है तो आपको मैं बताना चाहता हूँ, कि जैसे ICC T20 World Cup होने वाला है यहाँ ICC T20 World Cup 2024 जो कि USA and West Indies दोनों साथ मिलकर इसको आयुजित कर रहे है 20 टीम इसमें पार्टिसिपेट करने वाली है, जिसमें इंडिया तो ओविसली हो गई तो ICC के जो ब्रैंड अम्बेस्टर है वो यूवरास सिंग दूसरे उसेन बोल्ट जो कि West Indies के धावक है जमेका उसेन बोल्ट और क्रिस गेल ये भी West Indies के क्रिकेटर है और क्रिस गेल की एक पुस्तक आई थी Six Machine उनकी एक ओटोबाइग्राफी थी इसके बाद में अगला प्रस्ण Who has written the book India's Nuclear Times तो हाली में Indian Nuclear Times नामक पुस्तक किसने लिखी तो इस पुस्तक को लिखने वाले दो है option C इसका basically सही answer है तो इसको किसने लिखा तो सोम्य आवस्ती और स्रबना बर्वा इन दोनों ने India's Nuclear Times पुस्तक को लिखा है चूँके nuclear time डूक्लियर के बारे में तो मैं आपको बताना चाहता हूँ nuclear power plant, जो की भारत में 8 है पैरातारापूर महराष्टि में बनाता दूसरा काईगा कर्णाटक में है तीसरा कल्पक्कन तमिलनाडु प्रिदेश में है दो कुडान कुलम या कलपक्कम तमिलाडू में भी है करनाटक में है, ऐसे टोटल आठ नुकलियर पावर प्लांट है, जो की भारत में है अभी और हमारा अगला प्रशन एक मद्धिप्रिदेश में भी, मद्धिप्रिदेश के मेंडला और सिवपुरी में भी प्रपोस्ड है नुकलियर पावर प्लांट, अगला प्रशन तो ये टोटल आज के इतने ही थे जो चर्चित महिला है, 2023 में रही है उसको हमने कवर करने का प्रयास किया है मैं नेक्स्ट वीडियो लेका राऊंगा उसमें जो बेसिकली कुछ और महिला है जो करेंट अफेर्स में रही है करेंट में रही है जिसके बारे में चर्चा करेंगे और हमारी एक्जाम में एक महत्पुन जो पोर्शन है चर्चित महिला होगा, वो हम कवर कर लेंगे और उसके बाद में जो भी टोपिक नए-ए होंगे जैसे कि सेन्य अभ्यास होंगे महत्पुन न्यूक्तियां होंगी या पुरुसकार दिये जाते हैं उनसे संबन में सेपरेट वीडियो लेका राऊंगा उनसे हम एक-एक सेग्मेंट वाइस कवर करेंगे तो वो हमारे लिए फाइदे मन रहेगा इसी के साथ आज की वीडियो को समाप्त करते हैं और जे हिन जे भारत मिलते हैं अगले वीडियो के साथ